All right, good morning to each and every one of you. कैसे हैं आप सभी लोग? Good morning, good morning, good morning, good morning PK Chhawat, good morning Arsh Khan, good morning Vineet, good morning Nisha, good morning PK Chhawat. एक बार चेक कर देना कोमल। अच्छा ये आपस में बातचीत चल रही है but it's okay. Komal, okay, Pooja, Ripun Sahu, good morning, good morning, good morning Komal, good morning Nisha, good morning Modi ji. अरे मोदी जी आगे कह रहे हैं भाइयों बहनों good morning, good morning Modi ji, कैसे हैं आप? Good morning, good morning everyone, good morning Chaitanya. Commercial success, hello NISH10, क्या बात है, commercial success, thank you so much. Hello Rahul Tiwari, commercial success कह रही है I am Gunjan. All right, Chaitanya Patil, good morning, good morning. Krishna, Komal, commercial, Arsh Khan, good morning. So good morning to each and every one of you. I hope all of you are doing fantastically well. Yes, और अगर आप लोग भी पूरे इस जोश के साथ भरे हुए हो तो यहां पर चैट बॉक्स में फटाफट से आप सब लोग NISH10 NISH10 निश NISH10 कर दो और वीडियो को लाइक कर दो फटाफट से। Come on, Come on, I want to see everybody in the chat section saying NISH10, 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 bolo, NISH10, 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 bolo. Come on. All right, that's great. Shivanjali, Chaitanya, Rahul, commercials, Chaitanya, Krishna, Komal, commercials, Arsh, Sara, Mehul, Vineet, Yash Raj, Tuba Nazmeen, Mehul, Chaitanya, all right, Nisha, thank you so much everyone. All right, that is just great. So good morning to each and every one of you. फटाफट से जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया आप लोग फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और हम लोग करेंगे अपना चैप्टर ऑन blood relations. मेरे बाप की बेटी मेरे को भाई बोलती, मेरे बाप की बीवी मेरे को बेटा बोलती, मेरी माँ का भाई मेरे को भांजा बोलता, मेरे भाई की बेटी मेरे को चाचा बोलती। तो यही वाला सॉन्ग इस पूरे के पूरे चैप्टर को हमारा समेटे रखता है और बहुत आराम से हम इस चैप्टर के क्वेश्चंस को कर ले जाते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट्स यहां पर नए हैं, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का। This is something related to about myself जो आप लोग यहां पर थोड़ा बहुत देख सकते हो। blood relations का आज लेक्चर नंबर 2 है। ये मेरा शेड्यूल है। मैं रोज सुबह 10 बजे इसी यूट्यूब चैनल पर आप लोगों के लिए लाइव आता हूं। क्लास आपकी रोज चलती है, चाहे वो लाइव हो चाहे रिकॉर्डेड मोड में हो, लेकिन रोज सुबह 10 बजे आप लोगों की क्लास यहां पर जरूर चलती है। और अनअकैडमी प्लस के एकाग्रता बैच में मैं मंडेज, ट्यूसडेज और वेंसडेज को 5:45 पीएम से 7:45 पीएम पर लाइव आता हूं। तो अगर आप 100% लाइव देखना चाहते हो तो आप अनअकैडमी प्लस का एकाग्रता बैच ज्वाइन कर सकते हो। बाकी 100% जो मटेरियल है वो तो सारा आप लोगों को यूट्यूब पर भी मिला ही हुआ है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वर्चुअल लाइब्रेरी का लिंक मिलेगा, वहां पर आपको हर चैप्टर के सभी लेक्चर्स के लिंक्स मिल जाएंगे। ऑलराइट, हम लोगों ने कल स्टार्ट कर दिया था blood relations. अच्छा, प्लस का Subscription कैसे लेना है वो मैं आप लोगों को इस वीडियो के एंड में बताऊंगा, ठीक है, क्लास के एंड में करेंगे। तो कल हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया था blood relations और हम लोगों ने काफी सारे क्वेश्चंस किए थे और मैंने आपको if I am not wrong 15 questions homework में दिए थे और मुश्किल से 3 या 4 स्टूडेंट्स ने कल वाले session के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके उन सवालों का जवाब किया है। तो completely it's up to you. मैं आप लोगों से पहले भी रिक्वेस्ट कर चुका हूं कि अगर आप लोग, अ, रिप्लाई करोगे, अगर आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर्स कमेंट करोगे तो एक इंटरैक्टिव क्लास वाली फील आएगी, एक इंटरैक्शन होगा, आप लोग मेरे को समझ पाओगे, मैं आप लोगों को समझ पाऊंगा और उसके बाद ही हम लोग आगे बढ़ पाएंगे। लेकिन अगर ऐसी 2 या 3 स्टूडेंट्स देखेंगे, 2 या 3 स्टूडेंट्स ऐसे रिप्लाई करेंगे तो देखो मेरा भी मोटिवेशन डाउन होगा। लेकिन अब मैंने सोच लिया है कि ठीक है भाई, जिसको जैसे करना है वो करे, मैं यहां पर आऊंगा, मैं अपना पढ़ाऊंगा, because I have tried my level best to try to convince you, I have tried my level best to try to motivate you कि भाई आप जो हो, अ, कमेंट करो, आप रिप्लाई करो, चैट में पार्टिसिपेट करो, जिससे एक इंटरैक्टिव क्लासरूम वाला माहौल यहां पर बन पाए। बट ठीक है, it's completely up to you, हर एक का अपना अपना होता है। वंस अगेन मैं अपना काम करता रहूंगा भाई पूरी ईमानदारी से, ठीक है, मैं आप लोगों को कायदे से पढ़ाता रहूंगा, मैं आप लोगों को होमवर्क क्वेश्चंस देता रहूंगा, कंप्लीटली आपके ऊपर है, आपको होमवर्क करना है, आपको कमेंट करना है, वेरी गुड, नहीं करना तो कोई बात नहीं, आपके ऊपर है। Alright, let's get to one one question. एक एक करके हम लोग क्वेश्चंस पर आते हैं। तो this is question number 9, ये जो पहला क्वेश्चन मैंने आप लोगों को होमवर्क में दिया था, आओ फटाफट से इसको डिस्कस करते हैं। देखो, <clears throat> A's mother is the sister of B. A की जो मम्मी है वो बी की बहन है और उनकी बेटी है सी जो कि 21 साल की है। How is B related to C? तो जो बी है वो सी की क्या होंगी? अब इसमें मेरे को फटाफट से बताओ, चैट बॉक्स में मेरे को फटाफट से बताओ कि इसमें मैं अपने आप को क्या मानूंगा, मैं इसमें अपने आप को क्या मानूंगा, मैं इसमें अपने आप को बी मानूंगा या सी मानूंगा? Ranveer Singh, hello sir, I am December, uh, attempt student, love you sir, आपने बहुत अच्छा पढ़ाया, uh, दिल से thanks, thank you so much. Hi Nishu bro, आपकी बहुत याद आ रही है इसलिए मिलने आ गई हूँ, क्या बात है, थैंक यू सो मच। फटाफट से जल्दी से बताओ, क्वेश्चंस हो गए थे सर बट कमेंट नहीं किया, तो यार मेरे को कैसे पता चलेगा कि आपने क्वेश्चंस कर दिए हैं? वही तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप लोग कमेंट करोगे ना तो आप लोगों को भी एक फील आएगी, एक मोटिवेशन होगा, एक कनेक्ट बनेगा, अदरवाइज तो क्या ही होगा, अदरवाइज कुछ नहीं होगा, ठीक है। चलो देखो अभी मजा आ रहा है, जैसे तुबा, कमर्शियल, मिशु, अनुज, सीजे, कनक, मिशु, तनु, कीर्ति, अभी यहां पर फील आ रही है ना कि आप सब लोग यहां पर इंटरेक्ट कर रहे हो, तभी तो मजा आएगा, अदरवाइज क्या हो जाएगा यार, अदरवाइज तो यहां पर मैं रिकॉर्डेड भी दे ही दूंगा ना भाई, वही मैं कह रहा हूं आप लोगों से, ठीक है। चलो जी बहुत बढ़िया, तो सी मानना है हम लोगों को अपने आप को, तो मैं अपने आप को सी मानता हूं, ठीक है, मैंने माना अपने आप को सी, ठीक है, सी हो गया मैं, और यहां पर लिखा हुआ है कि सी जो है वो डॉटर है, 21 साल की है, तो मैं यहां पर लिख दूंगा कि मैं लड़की हूं, ठीक है, मैंने यहां पर लिख दिया सी, मैं लड़की हूं। अच्छा अब मैं किसकी बेटी हूं, मैं ए की बेटी, ए की मम्मी की बेटी हूं, ठीक है। A's mother is the sister of B, A की जो मम्मी है वो बी की बहन है, लेकिन ए की मम्मी का नाम तो पता नहीं, और कल ही हम कल ही हम लोगों ने देखा था जिनका नाम नहीं पता होता हम उनको जेड मान लेते हैं, ठीक है। तो ए की मम्मी है जेड, Z जो है वो B की बहन है और Z की बेटी है C। मैं हूं C तो मैं Z की बेटी होंगी, तो Z कौन हो गई? Z मेरी मॉम हो जाएंगी, Z मेरी मॉम हो जाएंगी। मेरी मॉम जो है वो B की बहन है, मेरी मॉम जो है वो B की बहन है, तो B जो है वो मेरी मॉम के या तो भाई होंगे या तो मेरी मॉम की बहन होंगी, ठीक है। मेरी मॉम के भाई को हिंदी में हम लोग मामा बोलते हैं, मम्मी के भाई को हिंदी में हम लोग मामा बोलते हैं, और मम्मी की बहन को हिंदी में हम लोग मौसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मौसी। अब कई सारे लोग इसको मासी बोलते हैं, तो वो ठीक है, कम ऑन, मैं मौसी बोलता हूं, ठीक है। तो मम्मी की बहन को मौसी बोला जाता है, मम्मी के भाई को मामा बोला जाता है, राइट। इंग्लिश में मामा हो जाते हैं अंकल और इंग्लिश में मौसी हो जाती हैं आंट, राइट। तो अभी सवाल क्या पूछा है, how is B related to C. तो बी या तो मेरे अंकल होंगे या तो मेरी आंट होंगी, ठीक है। बी या तो मेरे अंकल होंगे, बी या तो मेरी आंट होंगी। अब आ जाओ यहां पर देखो, अंकल है, मैटरनल अंकल है, नीस है, डॉटर है। तो देखो नीस और डॉटर तो हो नहीं सकते, नीस और डॉटर तो हो नहीं सकते। बात आती है अंकल या मैटरनल अंकल, ठीक है, अंकल या मैटरनल अंकल। हमें साफ साफ पता तो चल ही रहा है कि भाई अंकल होंगे, हमें साफ साफ पता चल ही रहा है कि अंकल होंगे, तो फिर कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। लेकिन अब जरा इसके पीछे का लॉजिक सुनना सुनना ध्यान से, ठीक है। इंग्लिश में ना दो तरह के अंकल्स होते हैं, इंग्लिश में दो तरह के अंकल्स होते हैं। एक होते हैं मैटरनल अंकल, एक होते हैं मैटरनल अंकल, और दूसरे होते हैं पेटर्नल अंकल। एक होते हैं मैटरनल अंकल और दूसरे होते हैं पेटर्नल अंकल। मैटरनल अंकल मतलब मम्मी के भाई और पेटर्नल अंकल मतलब पापा के भाई, ठीक है। तो जो हम लोग हिंदी में जिनको चाचा जी या ताऊ जी बोलते हैं वो इंग्लिश में पेटर्नल अंकल होते हैं, और जिन्हें हम लोग मामा जी बोलते हैं हिंदी में वो इंग्लिश में मैटरनल अंकल होते हैं। क्योंकि यहां पर ये मामा जी हैं तो इसलिए ये मोर स्पेसिफिकली क्या होंगे, ये मोर स्पेसिफिकली तो मैटरनल अंकल होंगे, ठीक है, ये मोर स्पेसिफिकली तो मैटरनल अंकल होंगे। और क्योंकि यहां पर ऑप्शंस में हमारे पास अंकल और मैटरनल अंकल दोनों दिया हुआ है, इसलिए हम यहां पर ऑप्शन बी मार्क करेंगे मैटरनल अंकल, ठीक। क्योंकि ज्यादा अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा हो जाएगा, ज्यादा अप्रोप्रिएट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। मान लो मैटरनल अंकल दिया ही नहीं होता तो, अगर मान लो मैटरनल अंकल दिया ही नहीं होता तब तो हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं था, तब हम लोग सिंपली अंकल मार्क करते, ठीक है। अगर मान लो मैटरनल अंकल स्पेसिफाई करके दिया ही नहीं होता तब तो हम लोग सिंपली अंकल मान लेते, तब तो कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं होती, ठीक है ना। तो इसलिए यहां पर अभी क्या हो जाएगा, मामा अंकल तो है ही, लेकिन अंकल देखते ही अगर आपने में से किसी ने भी अंकल को टिक कर दिया होता तो फिर आपका आंसर गलत हो जाता, because you should have seen all the options. And maternal uncle ज्यादा अप्रोप्रिएट है क्योंकि यहां पर मम्मी के भाई की बात हो रही है, तो option B will be your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन फॉरएवर, मैटरनल अंकल, ठीक है।
आशा शुक्ला कह रही है रिया blood relations पढ़ा रहे हैं सर। हाँ जी रिया जी blood relations पढ़ा रहे हैं। रिया क्या हो रहा है इधर आस्था? ओहो रिया आस्था क्या, मैं बता देता हूं आपको। देखिए रिया जी क्या हुआ ना कि कल हम लोगों ने एक नया चैप्टर स्टार्ट किया, उस चैप्टर का नाम हम लोगों ने रखा ब्लड blood relations. एक्चुअली हम लोगों ने क्या ही रखा, इंस्टीट्यूट ने उस चैप्टर का नाम रखा blood relations, ठीक है। एक्चुअली इंस्टीट्यूट ने भी क्या ही रखा blood relations, तो किसी भी और ने रखा होगा, कई सौ साल पहले रखा होगा blood relations. इंस्टीट्यूट ने बस उस चैप्टर को उठा के थोड़ा सा पोर्शन आप लोगों के सिलेबस में डाल दिया, ca foundation के सिलेबस में, तो मुझे लगा कि वो पढ़ा देना चाहिए, तो हम लोगों ने कल से वो वाला चैप्टर पढ़ाना शुरू किया है, ठीक है। तो ये चीज हो रही है रिया, तो कल उसकी पहली क्लास हो गई और आज रिया उसकी दूसरी क्लास चल रही है, ठीक है जी। रिया जी ये मिशु रो रही है, मिशु क्यों रो रहे हो आप? हाँ फिर से हाईलाइटेड हो गई मैं। हाँ अब क्या करें रिया, आप हो ही ऐसे, मतलब आप हो ही ना ऐसे। अब फटाफट से आप ना वीडियो को लाइक कर दो यार, जितने भी स्टूडेंट्स ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना, आप लोग फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक कर दो। और आप सारे के सारे ऐसे हंस रहे हो ना, तो देखो सिर्फ एक मिशु रो रही है, मिशु ऐसे रो रही है और सारे के सारे हंस रहे हो, तो मैं भी हंसूंगा। <laughs> तो मुझे भी ऐसे हंसने में ना बड़ा मजा आ जाता है। तिशा देसाई भी रो रही है। Sir time table change, so new time table, yes Payal Parmar, Payal Parmar. अभी ये क्या होगा ना कि अब से मैं आऊंगा रोज सुबह दस बजे, ठीक है, मैं आठ बजे नहीं आऊंगा। आठ बजे अखिलेश सर आए और उन लोगों ने, उन्होंने अखिलेश सर ने ना मेरा टाइम टेबल हड़प लिया। अखिलेश सर ने मुझसे कहा कि सर, मैंने कहा यस सर, क्या हुआ सर बताइए सर। अखिलेश सर सुन तू निशांत, तू एक काम कर, तू आठ बजे जा। मैंने कहा जी सर। फिर अखिलेश सर ने कहा कि तू एक काम कर, तू आठ बजे मत जा, तू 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 दस बजे चला जा। मैंने कहा अरे सर कैसी बात कर रहे हो सर, आपका स्लॉट है सर दस बजे का। अरे मैं मैं कहा सर आपका स्लॉट है दस बजे का। तो अखिलेश सर बोले तेरे से ना जितना कह रहा हूं उतना कर तू, समझ में आई ना बात। अखिलेश सर बोले ऐसा है आठ बजे ना मेरे को जाना है। मैंने कहा अरे सर ठीक है चलो आपकी जैसी मर्जी। तो फिर इस तरह से अखिलेश सर ने ना मेरे को दस बजे भेज दिया अपने वाले स्लॉट पे। तो अब क्या होगा, अब आठ बजे अखिलेश सर आएंगे, नौ बजे आईजी सर आएंगे, क्योंकि आईजी सर का स्लॉट कोई नहीं छेड़ सकता, ठीक है, अंशुल सर का स्लॉट कोई नहीं छेड़ सकता, स्वाति मैम का स्लॉट कोई नहीं छेड़ सकता, ठीक है। तो यहां पर मेरे स्लॉट को अखिलेश सर ने कहा तू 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 निकल, ठीक है, तो मैं निकल गया भाई, मैं क्या कर सकता हूं। धमकी दी सर ने आपको। हाँ यार रणबीर सिंह देखो यार बताओ। <clears throat> निशु ब्रो आपकी दीदी हूं आज के लिए, मेरी दीदी हूं। तिशा देसाई आप मेरी दीदी बन गए, एक बार फिर हंस दो ना, ठीक है यार अभी चल जाए, इसमें क्या है। <laughs> हंसने के लिए कभी मना थोड़ी करते हैं, हंसने से खून बढ़ता है, हंसने से जोश आता है, हंसने से और एनर्जी आती है, और उसके बाद हम बाकी के सारे क्वेश्चंस को और आराम से सॉल्व कर पाते हैं। थोड़ी सी और बकर करेंगे लेकिन अगले क्वेश्चन के बाद, ठीक है। तब तक जितने भी स्टूडेंट्स ने अभी अभी वीडियो को लाइक ज्वाइन किया है पर लाइक नहीं किया है, आप लोग फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। एक मच्छर उड़े जा रहा है, मरेगा, चलो कोई नहीं। आओ next question. A is B's brother, A जो है वो बी का भाई है। C is A's mother, C जो है वो ए की मम्मी है, alright. D is C's father, F is A's son, how is F related to D? तो अब जल्दी से चैट बॉक्स में बताओ कि मैं अपने आप को क्या मानूंगा, मैं अपने आप को F मानूंगा या मैं अपने आप को D मानूंगा। Come on chat section, क्वेश्चन का आंसर था बी और सर ने पूछो खुद को क्या मानेंगे, सबने बोला सी, फिर सर ने आंसर पूछा तो सब बोले बी, तो वही यश बोल रहा था, सब पलट गए। अब समझी रिया? ओहो भाई साहब क्या खतरनाक <laughs> भाई साहब, रिया भी कह रही है हाँ समझ गई यार, you guys are so cute Riya और आस्था। मैं बताऊं, अगर ये फिजिकल क्लास चल रही होती है ना तो रिया और आस्था को आते ही मैं जैसे ही मैं देखता ना रिया और आस्था सामने बैठे हैं तो मैं भी एकदम ऐसे करता, आप रिया आप इधर, आस्था आप इधर, मतलब आप दोनों का ऐसे ही चल रहा होता। ठीक है, समझा रही है रिया, देर से आई है, रिया को पहले समझाना पड़ रहा है कि भाई क्या क्या हो रहा है, उसके बाद फिर रिया को जोक समझाना पड़ रहा है कि क्या क्या हो रहा है। ठीक है, वेरी नाइस। तो मैं अपने आप को क्या मानूंगा, मैं अपने आप को मानूंगा D, I will assume myself to be D. ठीक है यार ना, तो मैंने अपने आप को माना डी। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ, डी जो है वो सी के फादर हैं, तो सी जो है या तो मेरा सन होगा या तो मेरी डॉटर होगी। अच्छा, उसके बाद सी जो है वो ए की मम्मी है, तो सी मेरी डॉटर होगी, डॉटर होगी तो सन को तो हटा देता हूं। ठीक है, डी मेरी डॉटर होगी और ये ए की मम्मी है, तो ए या तो मेरा ग्रैंड सन या तो मेरी ग्रैंड डॉटर, ठीक है, या तो मेरा ग्रैंड सन या तो मेरी ग्रैंड डॉटर। और एफ जो है वो ए का बेटा है, एफ जो है वो ए का बेटा है, मतलब मेरे ग्रैंड सन या ग्रैंड डॉटर का बेटा है, तो एफ मेरा ग्रेट ग्रैंड सन हो जाएगा। तो यही पूछा है how is F related to D, तो F is my great grandson, option C is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो स्टैंड फॉरएवर, बोलो stand forever. Riya's fan club open करना पड़ेगा। यस चैतन्य तू ही खोल भाई, ठीक है, तू खोल, सारे के सारे आएंगे। ठीक सर, सर वर्चुअल लाइब्रेरी कहां पर मिलेगा? कृष्णा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक नहीं है क्या? वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक, हाँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तो लिंक ही नहीं है, चलो कोई बात नहीं, मैं डलवा दूंगा। ठीक है, session खत्म हो जाने दो, उसके बाद वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं वर्चुअल लाइब्रेरी का लिंक डलवा दूंगा। ठीक है जी, ठीक, great grandson. Alright, next question ये रहा आप लोगों के सामने। A is B's brother, C is A's mother, D is C's father, E is B's son. How is B related to D? तो अब मैं अपने आप को क्या मानूंगा, अब मैं अपने आप को क्या मानूंगा, अब मैं अपने आप को क्या मानूंगा, फटाफट से बताओ। अब मैं अपने आप को क्या मानूंगा, जल्दी बताएं। मैं अपने आप को क्या मानूंगा, मैं अपने आप को, मैं अपने आप को, मैं अपने आप को, जल्दी से बता दो यार। मैं अपने आप को डी मानूंगा। यस, कुमार, कुमारी निम्मी, कोमल कंवार, सारा सैयद, ऐशिता चावला, राम प्रकाश चौरसिया कह रहे नहीं नहीं अभी। अच्छा, कनक गोयल, मिथेश, यश राज, बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने। मैं अपने आप को डी मानूंगा। How is B related to D है, तो मैं अपने आप को डी मान लूंगा। इसका मतलब आप लोग जो हो प्रैक्टिस तो कर रहे हो। हम्म, ऑलराइट। तो डी जो है वो सी के फादर है, तो सी या तो मेरा सन या तो मेरी डॉटर। अच्छा, उसके बाद यहां पर क्या कुछ है, सी इज एज मदर, तो ये मेरी, अ, सन तो नहीं है, और ए या तो मेरा ग्रैंड सन है या तो मेरी ग्रैंड डॉटर है। उसके बाद क्या लिखा है, ए इज बीज ब्रदर, तो ए मेरा ग्रैंड सन है और बी भी या तो मेरा ग्रैंड सन है या तो मेरी ग्रैंड डॉटर है। ठीक है, तो how is B related to D, तो B is either my grandson और माई ग्रैंड डॉटर, या तो मेरा ग्रैंड सन या तो मेरी grand daughter. Option B is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो स्टैंड फॉरएवर, बोलो स्टैंड फॉरएवर।
ठीक है जी, option B is your answer. बिल्कुल सही कहा आपने विनीत, बिल्कुल सही कहा आपने Rahul Tiwari, Riya fan club in short RFC, कतई कोई एक्ट लग रहा है, आरएफसी एक्ट सेक्शन 1A। क्या बात है, चतुर, वेरी नाइस, क्या चतुराई वाली बात आपने की है। चलो बहुत अच्छी बात है। जितने भी स्टूडेंट्स हैं अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, आप लोग फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। Let's move on to the next homework question. A is B's brother, C is A's mother, D is C's father, F is A's son. How is B related to F's child? How is B related to F's child? B जो है वो F के बच्चे का क्या होगा? F का नहीं, F के बच्चे का क्या होगा? लेकिन F के बच्चे का नाम तो दिया नहीं है, और अगर F के बच्चे का नाम नहीं दिया है तो F के बच्चे को Z मान लेते हैं। ठीक है, F के बच्चे का नाम तो दिया नहीं है। देखो यहां पर मेरी स्पीड थोड़ी सी तेज रहेगी क्योंकि ये सारे के सारे क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को कल होमवर्क में दिए थे। ठीक है, तो जितने भी स्टूडेंट्स यहां पर नए आए होंगे तो आप लोग यहां पर देख रहे हो ना, सब में होमवर्क लिखा हुआ है। तो ये कल वाली क्लास के होमवर्क क्वेश्चन है जिनको आज हम लोग यहां पर डिस्कस कर रहे हैं। तो I am not taking a lot of time in explaining each and every question because कल हम लोगों ने ऑलरेडी बहुत सारा टाइम स्पेंड किया था इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। ठीक है ना, ऑलराइट। तो how is B related to F's child? तो मतलब एफ के बच्चे का नाम यहां पर दिया नहीं है, तो एफ के बच्चे का नाम हम लोग जेड मान लेते हैं। तो ये क्वेश्चन हो गया how is B related to Z। तो मैं अपने आप को क्या मानूंगा, मैं अपने आप को बी मानूंगा या मैं अपने आप को जेड मानूंगा? चैट बॉक्स में मेरे को फटाफट से आंसर दो, मैं अपने आप को बी मानूंगा या मैं अपने आप को जेड मानूंगा? कम ऑन क्विकली, मैं अपने आप को बी मानूंगा या मैं अपने आप को जेड मानूंगा? एक एक करके निशु ब्रो पूरा सीन बना डाला। हाँ जी बिल्कुल सही है। सारा सैयद, कोमल कंवार, मिथेश राठौड़, कुमारी निम्मी, राह, राहती गुप्ता, ऐशिता चावला, बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने कि मैं अपने आप को जेड मानूंगा। ठीक है, मैंने माना अपने आप को जेड। अच्छा, अब मैं जो हूं एफ का बच्चा हूं, तो एफ या तो मेरी मॉम होंगी या तो मेरे डैड होंगे। <clears throat> ठीक है, एफ जो है वो ए का बेटा है, एफ जो है वो किसी का बेटा है। ठीक है, एफ किसका बेटा है? ए का बेटा है। एफ जो है वो ए का बेटा है। तो पहली बात तो एफ मेरे डैड हो गए और ये ए के बेटे हैं ना, तो ए या तो मेरे ग्रैंडफादर या तो मेरी ग्रैंड मदर। ठीक है, और यहां पर लिखा है ए is B's brother. अच्छा, तो ए जो है वो मेल है, तो बी या तो मेरे ग्रैंडफादर या तो मेरी ग्रैंड मदर, राइट। यही तो पूछा है, how is B related to F's child, how is B related to Z. तो B is either my grandfather और माय ग्रैंड मदर। ठीक है, तो यहां पर aunt, cousin, nephew, grandfather, option D is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन फॉरएवर। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। विनीत, इशिता, पल्लवी, नादान परिंदा, ग्रैंडफादर, वेरी गुड। विनीत, आस्था शुक्ला, कोमल, इंदर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, ठीक, बहुत बढ़िया। Let's move on to the next homework question. ये रहा आप लोगों के सामने, आइए इसको सॉल्व करते हैं हम सभी लोग। A is B's daughter, B C's mother, D C's brother. How is D related to A? D जो है वो ए का कौन होगा? तो मैं अपने आप को क्या मानूंगा? मैं अपने आप को ए मान लूंगा। मैंने अपने आप को ए माना। How is D related to A? अच्छा, A is B's daughter, तो यहां पर मैं लिख देता हूं, मैं यहां पर लड़की हूं, ठीक है। तो अभी A is B's daughter, मैं बी की बेटी हूं, तो बी या तो मेरी मॉम होंगी या तो मेरे डैड होंगे। बी जो है वो सी की मम्मी है, तो बी तो मम्मी है और वो सी की मम्मी है, तो सी या तो मेरा भाई होगा या तो मेरी बहन होगी। फिर डी जो है वो सी का भाई है, डी जो है मेरे भाई या बहन का भाई है, तो डी मेरा भी भाई है। उसके बाद how is D related to A, D मेरा भाई है, डी मेरा भाई है। Option C is the answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन फॉरएवर। निखिल अग्रवाल कह रहे हैं hello sir, I am your December 22 student. बहुत बहुत अच्छा लगा निखिल आपको यहां पर देखकर। पल्लवी अनुष्का कह रही है ए गुरुजी, ए कहां होगा? सी होगा ना यार, ठीक है। ब्रो, ब्रदर, सारा, अनुष्का, कनक, शिवांजलि, पल्लवी, निशा, इंदर, हिमांशी, क्या बात है। क्या कह रही है हिमांशी? सर टैक्सेशन पढ़ाते हैं। हाँ तो हंस क्यों रही है हिमांशी, है इसमें हंस क्यों रही है? मैं टैक्सेशन भी पढ़ाता हूं, मैं मैथ्स भी पढ़ाता हूं, इंटरमीडिएट में मैं टैक्सेशन पढ़ाता हूं, फाउंडेशन में मैं मैथ्स पढ़ाता हूं, इसमें हंसने की क्या बात है, है? आप इंटरमीडिएट में कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हो, मैं आपसे बोलूंगा टैक्स, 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 ठीक है। ये गलत है आंसर। नहीं बेटा विनीत, ये गलत नहीं है, ये बिल्कुल सही है आंसर, ठीक है। ब्रदर होगा। How is D related to A, how is D related to A, तो answer is brother. Alright, next question ये रहा आपके सामने। A is D's brother, D is B's father, B and C are sisters, how is C related to A? तो C जो है वो A का कौन होगा? तो मैं अपने आप को क्या मानूंगा? मैं अपने आप को A मान लूंगा। मैंने माना अपने आप को A। अब देखो A जो है वो D का भाई है, तो मैं D का भाई हूं, तो D या तो मेरा भाई होगा या तो मेरी बहन होगी। उसके बाद D is B's father, D जो है वो किसी का फादर है, तो भाई है मेरा, मतलब लड़का है, और किसका फादर है? B का फादर है, तो B जो है वो मेरे भाई का बच्चा है, ठीक है। तो या तो मेरा नेफ्यू होगा या तो मेरी नीस होगी, ठीक है, या तो मेरा नेफ्यू या तो मेरी नीस, क्योंकि D is B's father. अच्छा, B and C are sisters, तो B का जेंडर पता चल गया कि B जो है वो मेरी, B जो है वो मेरी क्या है? नीस है। और B और C अगर बहनें हैं तो C भी मेरी नीस होगी, C भी मेरी नीस होगी। How is C related to A, how is C related to A? C is my niece. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन फॉरएवर, ठीक। सौ रुपए की टोपी निशान सर रोपी, क्या बात है, थैंक यू सो मच। ठीक, बिल्कुल सही है। अविचल जैन, यशराज सोनी, राहुल तिवारी, नादान परिंदा, पल्लवी, राहती, पी के छावत, Anushka, Aastha, commercial success, Neha, Anushka, Ankit, very nice. All of you are absolutely correct. The answer is going to be option C. Now next question देखो। A is B's brother, C is A's mother, D is C's father, E is B's son. How is D related to E? तो मैं अपने आप को क्या मानूंगा? मैं अपने आप को मानूंगा E। तो मैंने अपने आप को यहां पर माना E। अब इधर देखो, E जो है वो B का बेटा है, तो B या तो मेरी मॉम या तो मेरे डैड। उसके बाद A is B's brother, तो A जो है वो मेरी मॉम या डैड के भाई हैं, तो ये मेरे अंकल होंगे, वही या तो पेटर्नल अंकल या तो मैटरनल अंकल।
C is A's mother, C जो है वो इनकी मम्मी है, इनकी मम्मी यानी मेरी ग्रैंड मदर हो जाएंगी। D is C's father, D जो है वो मेरी ग्रैंड मदर के भी फादर हैं, तो मतलब ये मेरे ग्रेट ग्रैंड फादर हो गए। How is D related to E? तो डी मेरे कौन हो गए? डी मेरे ग्रेट ग्रैंड फादर हो गए। तो option C is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निश्चित फॉरएवर। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। मैंने कभी भी सर का गुस्सा नहीं देखा। हिमांशी शुक्ला, हिमांशी संकला, अच्छा तो गुस्सा देखने का क्यों मन है यार? सर गुस्सा करते ही नहीं है, हमेशा कूल रहते हैं। Yes bro, yes Ranveer Singh, yo man, I am always cool man, oh yeah. Alright, great grandfather is the answer. तो I am sure अब आप लोगों को भी समझ में आ रहा होगा कि कितनी तेजी तेजी हम लोग इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पा रहे हैं। Yes, alright, let's move on to the next question. X and Y are the children of A. X और Y जो है वो A के बच्चे हैं। A is the father of X but Y is not his son. How is Y related to A? Y जो है वो A का कौन होगा? तो मैं अपने आप को Y मान लेता हूं, मैं अपने आप को यहां पर Y मान लेता हूं। नहीं नहीं सॉरी, Y जो है वो A का कौन होगा ना? How is Y related to A? तो मैं अपने आप को A मानूंगा। क्या कर रहे हो Nishant Kumar, तुम भी है उठ पटांग। ऑलराइट, तो X and Y are the children of A. तो X जो है या तो मेरा सन या तो मेरी डॉटर, सिमिलरली Y भी या तो मेरा सन या तो मेरी डॉटर, ठीक है ना। X and Y are the children of A. तो A अगर मैं हूं तो X या तो मेरा सन या तो मेरी डॉटर, Y भी या तो मेरा सन या तो मेरी daughter. A is the father of X, alright, I am the father of X, of course I am the father of X, but Y is not his son. लेकिन Y जो है ये मेरा बेटा नहीं है, बेटा नहीं है, बेटा नहीं है, बेटा नहीं है, पर बच्चा तो है, तो डॉटर हो जाएगी, ठीक है। तो how is Y related to A? तो Y is my daughter. अरे कहां गया, कहां गया, कहां गया? अभी तो यहीं था, अभी कहां गया? दी डॉटर, ठीक है। तो ये हो गया आपका Y या तो सन या तो डॉटर, और यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है Y is not his son, तो Y would be my daughter. Option D is your answer. I am sure सब समझ में आ गया। बोलो निश्चय फॉरएवर, बोलो निश्चय फॉरएवर। हेलो जी, दर्शन सर की ई एक्स ई 1970 की, अरे मतलब next level. Good morning Aman Anand Nayak sir, आपका निष्ठन सुनना था, एग्जाम्स में क्वेश्चन आने के बाद निष्ठन ही आ रहा था माइंड में। वेरी नाइस। बिटिया होगी, हाँ जी अनुष्का जी बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल आपकी तरह छोटी सी बिटिया होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, देखो A is B's brother, C is A's mother, D C is father, E is B's son, how is E related to A? तो मैं अपने आप को क्या मानूंगा? मैं अपने आप को मान लूंगा A, मैं अपने आप को मानूंगा A। तो मैंने अपने आप को माना A। उसके बाद देखो A जो है वो B का भाई है, तो B या तो मेरा भाई होगा या तो मेरी बहन होगी। C is A's mother, C जो है वो मेरी मॉम हो गई, ठीक। D is C's father, D मेरी मॉम के फादर तो मेरे ग्रैंड फादर हो गए। उसके बाद E is B's son, E जो है वो मेरे भाई या बहन का बेटा है, तो E कौन हो जाएगा? मेरा नेफ्यू हो जाएगा। E जो है मेरा नेफ्यू हो जाएगा। How is E related to A? तो E is clearly my nephew.
Option B is your answer. I am sure सबको समझ में, बोलो सबको समझ में, बोलो सबको समझ में आ गया। अरे आज किसी का बर्थडे, आज किसका बर्थडे? अमन आनंद नायक का बर्थडे, क्या बात है। Wish you a very happy birthday Aman Anand Nayak. May God bless you and you have all the success in life. आपको जो चाहिए लाइफ में आपको सब कुछ मिल जाए, आपने जो इमेजिन भी ना किया हो आपको वो भी मिल जाए। Have a wonderful day and a great year ahead. Wish you a very happy birthday Aman. Alright sir, आपसे मैं प्यार करता हूं, क्या आप एक्सेप्टेंस देंगे? अरे <laughs> रणबीर सिंह, <laughs> मैं शादीशुदा आदमी हूं बेटे, ठीक है। आ जाओ इधर देखो, based on the statements given below find out who is the uncle of P. तो P के अंकल का नाम आपको बताना है। तो P के अंकल कौन होंगे? तो मैं अपने आप को P मान लूंगा, ठीक है, मैं अपने आप को मानूंगा P। उसके बाद इधर देखो, K is the brother of J, P है नहीं। M is the sister of K, P है नहीं। P is the brother of N, alright, I am the brother of N. तो N is either my brother और my sister. N is the daughter of J, N जो है वो J की डॉटर है, तो J या तो मेरी मॉम होंगी या तो मेरे डैड होंगे, ठीक है। और N का जेंडर भी क्लियर हो गया, N मेरी बहन होगी और N जो है वो J की डॉटर है, तो J is either my mom और my dad. अच्छा, फिर यहां लिखा है K is the brother of J, तो K जो है वो मेरी मॉम या डैड के भाई हैं, तो K ही मेरे अंकल हो जाएंगे। तो मेरे अंकल कौन होंगे? Option A is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन फॉरएवर, ठीक है। आप लोग ऐसे क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क क्यों लगा रहे हो? कुमारी निम्मी, अंकित पांडे, के के इज दी अंकल, है ना। राहुल तिवारी, कनक गोयल, इंदर अनुरागी, यश राज सोनी, पी के छावत, अंशुल सर का नादान परिंदा, निशा, अनुष्का। भैंस पानी में क्यों जाएगी, उसे नहीं लगती क्या ठंड? ओहो, क्या क्या कर क्या रहे हो भाई आपस में आप लोग, हैं? चलो जो भी कर रहे हो पहले वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। Next, A and B are sisters. A is the mother of D. B has a daughter C who is married to F. G is the husband of A. How is C related to D? C जो है वो D की कौन होगी या D का कौन होगा? तो मैं अपने आप को D मान लेता हूं, मैंने अपने आप को माना D। अब देखो A is the mother of D, तो A जो है वो मेरी मॉम हो गई। उसके बाद A and B are sisters, तो B जो है वो मेरी आंट हो गई, maternal aunt to be specific. फिर B has a daughter C, B की बेटी है C, मेरी मौसी की बेटी है C, जो कि मेरी कजन हो जाएगी, ठीक है, who is married to F। तो कजन किसी की मैरिड है, ठीक है। अब ये मेरी कजन बहन है, ठीक है। वैसे हिंदी में हम लोग कजन बहन बोल देते हैं, लेकिन इंग्लिश में कजन अलग होता है, बहन अलग होता है, ठीक है। लेकिन ये बंदा आप देखो, मेरी कजन तो मेरी फैमिली का पार्ट है, लेकिन ये बंदा कहीं बाहर से आया है, ठीक है, बाहर से आया है, अब हमारी फैमिली का पार्ट बना है, हमारी जनरेशन का है, तो या तो ब्रदर इन लॉ होगा या तो सिस्टर इन लॉ होगा, ठीक है। आपको और स्पेसिफिक करना है, आप कजन इन लॉ बोल दो, अपनी कजन बहन के किसी हस्बैंड के बारे में सोचो आप, ठीक है, तो आपका कजन इन लॉ हो गया, ठीक है। तो आप इसको कर सकते हो cousin in law, cousin in law.
ठीक। अच्छा, how is C related to D, how is C related to D, ये पूछा ना। अच्छा ये तो रह गया, G is the husband of A, G is the husband of A. अच्छा ए तो मेरी मॉम है, तो जी जो है मेरे डैड हो जाएंगे। G is the husband of A, how is C related to D, तो how is C related to D, C is my cousin, cousin, cousin. Option A is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन फॉरएवर। हाँ तुम पढ़ाओ प्लीज हमारे तरह एग्जाम, हाँ तुम पढ़ो प्लीज हमारी तरह एग्जाम फोड़ के आना, हिमांशी कह रही है। ठीक है, पता नहीं ये कुमारी निमी, पता नहीं या सा क्या क्या करते हैं। कोई नहीं यार कुमारी, तुम टेंशन नहीं मत लो। तो अंकल की बेटी समझ लो अनुष्का। ऑलराइट अनुष्का, इतना भी मत घुसो, ओके ठीक है जी। एनीवे, तो I hope this is this is clear absolutely. Cousin Chaitanya, PK Chawat, Kumari Nimmi, everybody, ठीक है। अर्श खान, कजन निशा, निष्ठेन, ऑलराइट चैतन्या पाटिल, निष्ठेन, निष्ठेन, निष्ठेन। मेरा बर्थडे है, क्या बात है Vineet, wish you a very happy birthday. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। R and S are brothers, X is the sister of Y and X is the mother of R. What is Y to S? Y जो है वो S का कौन होगा? तो मैं अपने आप को क्या मानूंगा? मैं अपने आप को मान लूंगा S। मैंने अपने आप को माना यहां पर S। अब देखो इधर क्या लिखा हुआ है, R and S are brothers, तो R जो है वो मेरा भाई हो जाएगा। उसके बाद X is the sister of Y and X is the mother of R, तो X is the mother of R, तो X जो है मेरे भाई की मम्मी है, तो ये मेरी भी मम्मी है। एंड यहां पर लिखा है X is the sister of Y, X is the sister of Y, तो Y या तो मेरे अंकल हो जाएंगे या तो मेरी आंट हो जाएंगी। ठीक है, what is Y to S, what is Y to S, या तो अंकल या तो आंट, या तो अंकल या तो आंट। आंट यहां पर कहीं दिया नहीं है, तो option A is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर। कोई बता सकता है क्या बुक चेंज हुआ है या पहले वाला है मैथ्स का? अभी तो पहले वाला ही है खुशी, ठीक है। चेंज होगा तो ICAI की वेबसाइट पर आ जाएगा, तो आप वहां से चेंज वाला डाउनलोड कर लेना। अभी तो पहले वाला ही चल रहा है, ठीक है। और ये किसी से किसी पे डिपेंडेंट होने की आपको जरूरत नहीं है खुशी, आपको किसी पे कोई क्यों बताएगा, आप खुद से पता कर लो। देखो ऐसे पता होगा, आप ICAI की वेबसाइट पर जाओ, icai.org, icai.org पर जाने के बाद आप स्टूडेंट्स पर क्लिक करो, फिर आप BOS नॉलेज पोर्टल पर क्लिक करो, फिर आप क्लिक here पे to visit BOS knowledge portal पे जाओ, फिर आपको यहां पर नीचे दिख जाएगा ये, इसको सबको क्लोज कर दो। ये सारे पॉपअप्स को क्लोज करने के बाद आपको यहाँ पर स्टडी मटेरियल दिख जाएगा, आप स्टडी मटेरियल पर क्लिक कर दो, फिर आप फाउंडेशन में क्लिक कर दो। फाउंडेशन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये तीनों की तीनों किताबें आ जाएंगी। फिर आप यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करो मैथ्स के सामने, तो अब देखो अभी वो पुराना वाला ही चल रहा है, study material applicable for May 22 examination onwards, ठीक है। तो किसी और पे क्यों भरोसा करना है आपको, किसी और पे क्यों आपको भरोसा करना है, आप यहां पर कर लो ना, study material applicable for May 22 examination onwards. तो आप लोगों के लिए कोई नया मटेरियल आया नहीं अभी। सर आज हिमांशी का बर्थडे, प्लीज विश कर दीजिए। अच्छा जी Ranbir ji, Himanshi ji wish you a very happy birthday, may God bless you. ठीक है जी, हिमांशी को भी हैप्पी बर्थडे कर दिया, राइट। ठीक है जी, खुशी जी समझ गई आप?
<clears throat> दिया गुलानी आ गई है, क्या बात है Diya Gulani, so nice to see you. ये भी पिछले बैच की स्टूडेंट है। कैसा रहा आपका पेपर दिया जी? ऑलराइट, रणबीर सिंह सर आज हिमांशी का बर्थडे, अबे कर तो दिया रणबीर, और क्या चाहता है भाई? ये बचना है हसीनों वाला रणबीर कपूर लग रहा है मेरे को, ये रणबीर सिंह एकदम ही। क्या हो गया ये आज इसका बर्थडे, कभी ये मेरे साथ फ्लर्ट कर रहा है, कभी ये लड़कियों के बर्थडे इसके बारे में बता रहे, क्या कर क्या रहा है तू? सर कितने मंथ्स में फाउंडेशन का पोर्शन फिनिश होता है? Approx time, approx time Tushar ji plus में जो बैच चलता है 15 अप्रैल तक खत्म हो जाएगा, 24 नवंबर से स्टार्ट हुआ, 15 अप्रैल तक खत्म हो जाएगा, तो अप्रोक्सीमेटली साढ़े चार पांच महीने में पूरा का पूरा सिलेबस आपका खत्म हो जाता है। ठीक है, ऑलराइट, ठीक है जी, चले अब आगे, अब आगे चल ले। अच्छा था सर, आप मुझे पहचानने सुन के बहुत अच्छा लगा। Alright, thank you, very good, very nice दिया, वेरी गुड। ठीक है जी, मुझे क्यों जलन होगी my best friend, right Riya, आज मेरा भी बर्थडे है, सबका बर्थडे है आज, ठीक है, जिसका भी बर्थडे है आज, ये बिल्कुल सही कहा इसने राहुल तिवारी ने, जिन जिन का आज बर्थडे है सब लोग मंदिर जाओ और मेरी तरफ से wish you a very very happy birthday. ठीक है, तो I think ये वाला पॉइंट सबका क्लियर हो चुका होगा। खुशी आपने पूछा था तो आपका ये वाला पॉइंट क्लियर हो चुका होगा। ठीक, चलिए हम लोग आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये वाला क्वेश्चन तो हो गया, let's move on to the next question, question number 21। देखो, A is B's brother, C is A's mother, D is C's father, B is D's granddaughter. How is B related to F, who is A's son? ठीक है, तो how is B related to F, who is A's son? तो यहां का सवाल ये नहीं है कि A का बेटा कौन है, ध्यान देना इसको, यहां पर कई सारे स्टूडेंट्स गलती करते हैं। यहां का सवाल ये नहीं है कि A, A, A का बेटा कौन है, यहां पर तो आपको बताया गया है how is B related to F, comma who is A's son. तो सवाल है how is B related to F। ठीक है, अंडरस्टैंड दिस इंग्लिश लैंग्वेज, जिनको नहीं समझ में आ रही मैं समझा रहा हूं, मेरे से समझ के, मेरे से सुन के समझ लो। ठीक है, इस लाइन का इंटरप्रिटेशन क्या होता है, इस लाइन का मतलब क्या होता है, how is B related to F comma who is A's son. इसका मतलब आपको बताया जा रहा है कि बी जो है वो ए का बेटा है, इसका मतलब आपको, सॉरी, एफ जो है वो ए का बेटा है। ठीक है, it's like writing it in two parts के F is A's son, how is B related to F. तो इन्होंने कहा यार दो दो सेंटेंसेस क्यों बनाओ, एक ही सेंटेंस में उसको मर्ज कर दो। ठीक है, तो I repeat this, how is B related to F comma who is A's son. इसका मतलब एफ जो है वो ए का बेटा है और आपसे जो सवाल पूछा है वो वही है कि बी जो है वो एफ का कौन लगेगा। ठीक है, तो आपसे सवाल वही पूछा है कि how is B related to F और कॉमा करके आपको बताया हुआ है कि F is A's son, right. तो अगर आपसे ये पूछा है कि how is B related to F, तो मैं अपने आप को क्या मानूंगा, जाहिर सी बात है मैं अपने आप को एफ मानूंगा। और मुझे बताया हुआ है कि एफ इज एज सन, तो ए जो है या तो मेरी मॉम होंगी या तो मेरे डैड होंगे। ठीक है, अब <clears throat> ऑलराइट, तो, अ, ए जो है वो बी का भाई है, ए जो है वो बी का भाई है, तो ए मेरे डैड होंगे और बी जो है या तो मेरे अंकल होंगे या तो मेरी आंट होंगी, क्योंकि मेरे डैड जो है वो बी के भाई हैं। ठीक है, C is A's mother, C जो है वो मेरे डैड की मम्मी है, तो ये मेरी ग्रैंड मदर हो जाएंगी।
D is C's father, मेरी ग्रैंड मदर के फादर, तो ये हो गए मेरे ग्रेट ग्रैंड फादर, मेरे ग्रेट ग्रैंड फादर। यही तो पूछा था, how is B related to F पूछा था ना, how is B related to F, तो B is either my uncle और my aunt, B is either my uncle और माई आंट, तो यहां पर आंट हो जाएगा, कजन नीस ग्रैंड आंट तो है नहीं, तो B is my aunt, option A is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन फॉरएवर। आंटी जी है आंसर सर, बिल्कुल सही कहा आपने विनीत, ठीक है। कमर्शियल सक्सेस कह रहे हैं निष्ठेन निष्ठेन, राहती गुप्ता कह रही है आंट, राहुल तिवारी कह रहे हैं aunt, Sara Syed aunt, Pallavi aunt, Kanak Goyal aunt. Wish you a very very happy birthday to each and every one of you. I have no idea why I said that, but still ठीक है। कैसा सोशल हैंडल, ये रिया और ये आपस में ही बातें किए जा रहे हैं, ठीक है, ये भी सही है, आपस में बातें किए जा रहे हो, ये भी ठीक है। आओ let's move on to the next question. ये रहा आपके सामने। A is the son of B while B and C are sisters to one another. E is the mother of C. If D is the son of E, which of the following statements is correct? D is the maternal uncle of A, E is the brother of B, D is the cousin of A, B and D are brothers. तो कुछ भी हो सकता है, आप अपने आप को कोई भी मान सकते हो। तो मैं एक काम करता हूं, मैं अपने आप को E मान लेता हूं, ठीक है। नहीं नहीं, E नहीं मानूंगा, मैं अपने आप को D मान लेता हूं। D is the son of E ना, तो मेरे लिए सबसे ज्यादा रिलेटेबल ये D होगा, तो मैं अपने आप को D मान लेता हूं। आप कुछ भी और मान सकते हो। मैंने अपने आप को D माना, D is the son of E, D is the son of E, तो E मेरी मॉम होंगी या तो मेरे डैड होंगे। फिर यहां लिखा है E is the mother of C, तो E मेरे डैड तो नहीं होंगे, E मेरी मॉम होंगी, और ये C की मम्मी है, तो C या तो मेरा भाई होगा या तो ये मेरी बहन होगी। उसके बाद A is the son of B, B and C are sisters to one another, तो B and C are sisters, तो B जो है वो भी बहन है और C जो है वो भी बहन है, B और C are sisters to one another. E is the mother of C, क्या पूछा क्या गया भाई, सब हो गए। A is the son of B, A is the son of B, अच्छा A जो है मेरी बहन का बेटा है, मेरी बहन का बेटा मेरा नेफ्यू हो जाएगा, A is the son of B, ठीक। इज, uh, बस अब तो सही हो गया, okay. Option A, D is the maternal uncle of A, क्या मैं A का मैटरनल अंकल हूं? यस, क्योंकि A जो है मेरा नेफ्यू है और मेरी बहन का बेटा है, तो मैं क्या हूं, इसकी मम्मी का भाई हूं, इसकी मम्मी का भाई हो गया तो मैं इसका मैटरनल अंकल हो गया। Option A is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निश्चय फॉरएवर, बोलो निश्चय फॉरएवर, वेरी गुड। मैटरनल अंकल राहुल तिवारी, रिया और ये commercial success, Kumari Nimmi, maternal uncle, Eshita Chawla, Ankit Pandey, Kanak Goyal, alright, बहुत बढ़िया, शानदार। नहीं नहीं रिया, आप कोई बदनाम बदनाम नहीं हो रहे हो, ऐसी आप भी यहाँ पर आपस में बातें कर रहे हो और हम लोग भी यहाँ पर बस मस्ती कर रहे हैं, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी परेशान मत हो। आप वैसे अगर लाइव चैट से जाना चाहते हो तो वैसे एब्सोल्युटली फाइन, लेकिन ऐसे परेशान मत हो ना, दिल पे मतलब बोझ लेकर मत जाना कि हाँ मैं बदनाम हो रही हूँ। आप कोई बदनाम बदनाम नहीं हो रहे हो, यहाँ पर everybody is just at the same pace and everybody is having fun, ठीक है। Alright, option A is the answer. Very nice, very nice. Nishtan code use करो, maximum possible discount पाओ because plus is must, must. Yes, बिल्कुल सही बात है Ranbir Singh. Alright, next question देखो ये रहा। P is the father of T, T is the daughter of M, M is the daughter of K. What is P to K? P जो है वो K का कौन हो जाएगा? तो मैं अपने आप को K मानूंगा। अभी इधर देखो, P is the father of T.
M is the daughter of K, M जो है वो मेरी बिटिया है, ठीक है, बिल्कुल यहां पर अनुष्का की तरह से, तो M is my daughter, M is the daughter of K, T is the daughter of M, T जो है वो मेरी ग्रैंड बिटिया है, ठीक है। उसके बाद P is the father of T, P is the father of T, तो P मेरा कौन हो गया, मेरी बिटिया का पति हो गया, मेरी बिटिया का पति यानी मेरा सन इन लॉ, ठीक है, मेरी बेटी का पति, ठीक है ना, क्योंकि P जो है वो मेरी ग्रैंड डॉटर के फादर है, M जो है मेरी बेटी है, तो मेरी बेटी का हस्बैंड होगा तभी तो ये इसका फादर होगा, ठीक है, तो मेरा कौन हो जाएगा, ये मेरा सन इन लॉ हो जाएगा। तो what is P to K, तो P हो जाएगा मेरा सन इन लॉ, P हो जाएगा मेरा son in law, son in law, son in law. Option D is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन फॉरएवर, ठीक। सर ने इनडायरेक्ट वे में कह दिया, नहीं मैंने कुछ नहीं कहा। भैया पता है आपको, मैं एग्जाम देने गई थी, मैथ्स वाले दिन सब चिल्ला रहे थे निष्ठेन फॉरएवर, और सब खुश हो रहे थे, बोल रहे थे मैथ्स के बेस्ट टीचर, और ये तो सच है, हम भी चिल्ला दिए निष्ठेन forever. Thank you so much Khushi, thank you, that ये सुन के मुझे बहुत खुशी हुई, थैंक यू सो मच। इसी बात पे मैं पानी पी लेता हूं। <clears throat> आंतरिक खुशी मिल रही है जब मुझे बिटिया कह रहे हैं, क्या बात है, very nice nice. All right, देखो इधर, अच्छा होमवर्क के मैंने आपको यहीं तक क्वेश्चंस दिए थे, तो finally we are done with the homework questions, और अब हम लोग थोड़ा सा आगे चलते हैं, ठीक है, कुछ और क्वेश्चंस कराता हूं, उसके बाद फिर आपको होमवर्क में दूंगा। जितना ट्रस्ट मी, जितना इन क्वेश्चंस को आप लोग खुद से करोगे ना, उतनी आपकी स्पीड डेवलप होगी इनमें। तो देखो, A and B are brothers, E is the daughter of F, F is the wife of B. What is the relationship of E to A? E जो है वो A का कौन हो जाएगा, तो मैं अपने आप को मान लूंगा A। फिर A and B are brothers, तो B जो है वो हो जाएगा मेरा ब्रदर। उसके बाद E is the daughter of F, F is the wife of B, F जो है मेरे भाई की वाइफ है, मेरे भाई की वाइफ है तो मेरी सिस्टर इन लॉ हो जाएगी, मेरे भाई की वाइफ मेरी सिस्टर इन लॉ, ठीक है। F जो है मेरे भाई की वाइफ है ना, तो भाई की वाइफ सिस्टर इन लॉ, मेरी जनरेशन की है तो या तो ब्रदर इन लॉ या तो सिस्टर इन लॉ, क्योंकि बाहर से आई हुई है, ठीक है, तो सिस्टर इन लॉ हो गई। अब F is the wife of B हो गया, E is the daughter of F, E जो है इसकी बेटी है, इसकी बेटी मतलब मेरे भाई की बेटी है, मेरे भाई की बेटी मेरे को चाचा बोलती तो मैं उसको भतीजी बोलता, ठीक है, तो ई मेरी नीस हो गई। तो what is the relation of E to A, तो ई मेरी नीस हो जाएगी। Option C is your answer. I am sure सब समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन फॉरएवर, ठीक है। आशा शुक्ला कह रही है सब बहुत परेशान हो रहे हैं तो थोड़ा शांत रह लेते हैं फॉर टू मिनट्स, ठीक है। लेकिन एक बात तो सही हो गई यार, रिया, आस्था, अनुष्का, खुशी, आप तीन, आप चार लोग ना यहां पर फेमस तो हो ही गए, ठीक है, तो ये बढ़िया हो गया। पल्लवी गिफ्ट कब? अब देखो विनीत जो है पल्लवी से गिफ्ट मांग रहा है। निश वन नीस, अच्छा सब कोई भी हो बट बट है तो सब इंसान ही। अच्छा ये भी सही बात है। यश राज सोनी, पी के चावत, तुबा नजीम, पल्लवी कुमारी, निम्मी, नूरा, रणबीर सिंह, कमर्शियल सक्सेस, साक्षी, पी के चावत, ठीक है। वायरल भी कर देंगे सर, चलिए बड़ी अच्छी बात है, वायरल भी कर देना। आ जाओ इधर, फिलहाल अगले क्वेश्चन पे ध्यान दो इधर, ठीक है। M and F are a married couple, A and B are sisters, A is the sister of F, who is B to M? B जो है वो M का कौन होगा? तो मैं अपने आप को मान लूंगा कि मैं हूं M, M for me. Hmm, M and F are a married couple. अच्छा, M and F are a married couple, तो आ, क्योंकि यहां पर मेरा जेंडर भी क्लियर नहीं है अभी, तो F या तो मेरा हस्बैंड होगा या तो मेरी वाइफ होगी, ठीक है। तो ये S क्यों लिखा है, या तो मेरा हस्बैंड होगा F या तो मेरी वाइफ होगी, ठीक है। M and F are a married couple, तो M, तो दोनों के जेंडर स्पेसिफाइड नहीं है, तो मैंने M को मी तो बोल दिया। अब ये जो F है या तो मेरा हस्बैंड होगा या तो वाइफ होगी, ठीक है। A and B are sisters, A is the sister of F, A is the sister of F, A जो है इसकी बहन है, F की बहन है, मतलब मेरे स्पाउस की बहन है, तो मतलब ये मेरी सिस्टर इन लॉ हुई, ठीक है। और यहां पर लिखा है A and B are sisters, तो B भी मेरी सिस्टर इन लॉ हो गई, B भी मेरी सिस्टर इन लॉ हो गई, ठीक है। वो who is B to M, तो B जो है वो मेरी सिस्टर इन लॉ हो गई, तो option B is your answer. I am sure सब कुछ समझ में आ गया। बोलो निश्चय फॉरएवर, बोलो निश्चय फॉरएवर, ठीक है जी। Getting it everyone, sister in law, very nice, very very good. Ranveer Singh कहां बाय बाय कर रहे हो यार, कहां जा रहे हो यार आप, कहां जा रहे हैं भाई तू, तू यार ऐसे यार तू बुरा मन, ओ बह जा यार, तू बुरा मन गया यार, तू ऐसे बुरा थोड़ी मरना यार रणवीर सिंह, तू बह जा यार, ठीक है। M and F are husband wife, वेती लिखा सकता है ना, वेती लिखा, पता नहीं क्या बोल रहे हो यार निम्मी यार, तब पान थूक के बात क्या करो यार तुम लोग, है। एक तो बी को वी क्यों बोलते हो तुम लोग, ठीक, बी को वी क्यों बोलते हो? हाँ आप इसको बिल्कुल देख सकते हो, लेकिन एम तो मैं हूं ना, मैं माना हूं अपने आप को एम, तो एफ या तो हस्बैंड होगा या तो वाइफ होगी, सिंपल सा लॉजिक है यार। कुमारी निम्मी यार आप तो रेगुलर स्टूडेंट हो यार, आप अगर ऐसी बात करोगे तो कैसे चलेगा यार, मतलब यार तुम तो यार एकदम यार मतलब यार हद करते हो यार, ऐसे थोड़ी चलेगा यार, ठीक है। तो मैंने अपने आप को एम माना है ना, तो या तो मैं हस्बैंड होऊंगा, अगर मैं हस्बैंड हुआ तो एफ मेरी वाइफ, अगर मैं वाइफ हुआ तो एफ मेरा हस्बैंड, सिंपल सी बात है, ठीक है। चलिए sir, let's move on to the next question. If A is the mother of D, B is not the son of C, C is the father of D, D is the sister of B, then how is A related to B? How is A related to B? A जो है वो B का कौन होगा? तो B हो गया मैं, ठीक है, B हो गया मैं। Uh, B is not the son of C. अच्छा तो मैं क्या करूं, तो B कुछ है तो वो बताओ ना। अच्छा, D is the sister of B, D जो है वो मेरी बहन है, D जो है वो मेरी बहन है। C is the father of C, uh, C is the father of D, तो C मेरी बहन के पापा है, तो यहां पर C मेरे भी पापा हो जाएंगे। B is not the son of C, B जो है, अच्छा मतलब मैं, मैं अपने पापा का बेटा नहीं हूं, तो ठीक है मैं लड़की हूं, यहां पर मैंने लिख दिया मैं लड़की हूं। A is the mother of D, A जो है वो मेरी बहन की मम्मी है, तो मतलब मेरी भी मम्मी है, A जो है वो मेरी भी मम्मी है। How is A related to B? A जो है वो मेरी मम्मी है, मेरी माँ। मैं कभी बतलाता नहीं, पर अंधेरे से डरता हूं मैं मां। ठीक है जी, तो ये हो गया option A is your answer. I am sure सब समझ में आ गया, बोलो निष्ठेन फॉरएवर। ठीक है, alright, let's move on to the next question. OP song ना, thank you so much, my favourite song Komal, क्या बात है, आहा सर आवाज आपकी, thank you so much Kanak. ठीक है, खाओ लो बट क्लास में नहीं, खाओ लो बट क्लास में नहीं, चलो ठीक है, let's move on to the next question. ये रहा आपके सामने, A and B are brother and sister respectively. A and B are brother and sister respectively. C is A's father, D is C's sister and E is D's mother. How is B related to E? How is B related to E? तो मैं अपने आप को E मान लूंगा, मैंने अपने आप को E मान लिया। अच्छा, E जो है वो D की मम्मी है, मैं किसी की मम्मी हूं तो मैं यहां पर लिख देता हूं कि मैं लड़की हूं, ठीक है, और D या तो मेरा सन होगा या तो मेरी डॉटर होगी, ठीक है, क्योंकि मैं D की मम्मी हूं। Now D is C's sister, D जो है वो C की बहन है, तो मेरा सन तो नहीं हो सकता, मेरी डॉटर होगी, और क्योंकि ये C की बहन है तो C भी मेरी डॉटर होगी, C भी मेरी डॉटर होगी। उसके बाद C is A's father, अरे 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 I am so sorry, D is C's sister ना, तो C पता नहीं, C या तो मेरा सन या तो मेरी डॉटर, C या तो मेरा सन या तो मेरी डॉटर, ठीक है। और यहां पर लिखा हुआ है C is A's father, C is A's father, तो यहां पर डॉटर गई और ये ए का फादर हो जाएगा, ए मेरी, मेरे सन का बच्चा, ए जो है वो मेरे सन का बच्चा, मेरा ग्रैंडसन या तो मेरी ग्रैंड डॉटर, ठीक। मैंने लिखा है A and B are brother and sister respectively, तो यहां पर ए का जेंडर क्लियर हुआ कि ए जो है वो मेरा ग्रैंडसन होगा और बी जो है वो मेरी ग्रैंड डॉटर होगी, क्योंकि यहां लिखा है ना A and B are brother and sister respectively, तो ए भाई है बी बहन है, तो ए अगर मेरा ग्रैंडसन है तो बी मेरी ग्रैंड डॉटर है। तो how is B related to E? B is my granddaughter. Option A is your answer. I am sure सब समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन फॉरएवर, बोलो निष्ठेन forever. Sir tell me something about CAAT which will be held by Unacademy. Noora, ऐसे थोड़ी होते बेटे, यहां पर अभी ये चल रहा है, आप अचानक से कुछ और कहोगे sir tell me something about this, और कमाल का आपका एटीट्यूड, वाह मजेदार एटीट्यूड है, ठीक है। आप किसी बीच में चलती हुई चीज के बीच में आकर आप कुछ भी और पूछ लोगे और कितने आराम से, कितनी कैजुअली कि नहीं सर ये सब छोड़ो, sir tell me something about CAAT। हाँ, हम्म, what is this bro, what is this, this ऐसे थोड़ी होता है। चलो आ जाओ, let's move on to the next question. ये रहा आपके सामने, Q is the son of P, X is the daughter of Q, R is the aunty. Aunty का मतलब यहां पर दिया हुआ है बुआ, ठीक है, जिन लोगों को नहीं पता आप लोगों को बता दे रहा हूं, बुआ होती है पापा की बहन, ठीक है, पापा की बहन, जिन्हें नहीं पता आपको बता दे रहा हूं, बुआ होती है पापा की बहन, ठीक है, of X and L is a son of R, then what is L to P? L जो है वो P का कौन होगा? तो यहां पर मैं लिख देता हूं अपने आप को, मैं बन गया P, ठीक है। उसके बाद अब देखो Q is a son of P, तो Q है, मैं इसका बेटा हो जाऊंगा, I am the son of P, नहीं Q is the son of P, तो Q मेरा बेटा हो जाएगा। X is the daughter of Q, X जो है मेरे बेटे की बेटी है, तो X मेरी ग्रैंड डॉटर हो जाएगी। R is the बुआ ऑफ X, R जो है वो इसकी बुआ है, R जो है वो मेरी ग्रैंड डॉटर की बुआ है, ठीक है। बुआ कौन होता है? पापा की बहन होती है, तो इसके पापा कौन? मेरा बेटा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये मेरे बेटे की बेटी है ना, तो इसके पापा कौन? मेरा बेटा। मेरे बेटे की जो बहन होगी वो मेरी कौन होगी? वो मेरी बेटी होगी, ठीक है। मेरे बेटे की जो बहन होगी वही तो इसकी बुआ होगी, यही लिखा है ना यहां पर, आर इज द बुआ of X, R is the बुआ ऑफ X, ठीक है। तो आर जो है इसकी बुआ है, इसकी बुआ है मतलब इसके पापा की बहन है, इसके पापा मेरे बेटे हैं, तो मेरे बेटे की बहन कौन होगी? मेरे बेटे की बहन मेरी बेटी हो जाएगी, तो आर जो है वो मेरी बेटी हो गई, बिल्कुल अनुष्का की तरह, ठीक है। आर जो है बिटिया हो गई। And L is the son of R, L जो है मेरी डॉटर का बेटा है, L जो है मेरी डॉटर का बेटा है, तो ये मेरा ग्रैंड सन हो जाएगा। Then what is L to P, then what is L to P, तो L जो है वो मेरा ग्रैंड सन हो जाएगा। Option A is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निश्चय फॉरएवर, बोलो निश्चय फॉरएवर। मेरे पापा की बेटी मुझे भाई बोलती, अरे यस, मेरे बाप की बेटी मेरे को भाई बोलती, मेरे बाप की बीवी मेरे को बेटा बोलती, मेरी माँ का भाई मेरे को भांजा बोलता, मेरे भाई की बेटी मेरे को चाचा बोलती, यही वाली बात है, ठीक है जी। यस आशा शुक्ला आपने बिल्कुल सही कहा, grandson Arsh Khan grandson, Tuba Nazeem A, very nice, alright. Bhumika Gupta निष्ठन, एक बार यार पूरे जोश में ना चैट बॉक्स में निष्ठन निष्ठन हो जाए तो थोड़ी सी फील आए, मजा आ जाए। हेलो भैया अंशी जैन, अंशी कैसे हो आप? ओपी ना कितना मजा आता है। एक बार चैट बॉक्स में यार फटाफट से निष्ठे निष्ठेन कर दो तो फिर मजा आ जाए। Come on come on everyone, chat box में निष्ठेन। अंशुल सर का नादान परिंदा कह रहा सॉन्ग ओपी, नादान परिंदा ने तो बोल दिया निष्ठेन। ऑलराइट कम ऑन सर, देवर को इंग्लिश में क्या कहेंगे? देवर को इंग्लिश में क्या कहेंगे? देवर को इंग्लिश में कहेंगे ब्रदर इन लॉ, ठीक है, क्योंकि अपनी जनरेशन के हुए देवर जी, देवर जी होते क्या है? पति के भाई होते हैं, ठीक है, पति के भाई होते हैं, तो अपनी जनरेशन के हो गए और पति के भाई हैं, पति के भाई हैं तो ब्रदर इन लॉ हो गए, ठीक है। ऑलराइट चलो very nice, thank you so much everyone, thank you so much for showing so much of love. अब एक काम करो, ये वाला क्वेश्चन आप कर लो होमवर्क में, क्वेश्चन नंबर 29 होमवर्क है, क्वेश्चन नंबर 30 होमवर्क है, फिर क्वेश्चन नंबर 31 होमवर्क है, क्वेश्चन नंबर 34 होमवर्क है, क्वेश्चन नंबर 35 होमवर्क है, क्वेश्चन नंबर 38 होमवर्क है, क्वेश्चन नंबर 39 होमवर्क है, question number question number question number 40 भी होमवर्क है, क्वेश्चन नंबर 41 होमवर्क है, क्वेश्चन नंबर 48 होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर बस होने ही वाला है, खत्म ही होने वाला है। क्वेश्चन नंबर 49 भी होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर 52 होमवर्क है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 होमवर्क है, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 8 भी होमवर्क है, बहुत आराम से आपसे हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर 37 आपका होमवर्क है, और उसके बाद बस, ठीक है, इतना करना है आपको। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, बस 14 क्वेश्चन। तो कल मैंने आप लोगों को 15 क्वेश्चंस होमवर्क में दिए थे, आज मैंने आप लोगों को 14 क्वेश्चंस होमवर्क में दिए हैं। और मैं आपको फटाफट से बता देता हूं कि आप अनअकैडमी प्लस का Subscription कैसे ले सकते हो। तो हम लोगों का जो एकाग्रता बैच है जून 23 के लिए वो स्टार्ट हो चुका है 24 ऑफ नवंबर से, और ये उस बैच का टाइम टेबल है, ये उस बैच की हाईलाइट्स है सॉरी, और ये उस बैच का टाइम टेबल है। जब आप अनअकैडमी प्लस का Subscription लोगे तो please use my code NISH10 और यहां पर आप अप्लाई कर दीजिएगा तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूं Subscription आपको लेना कैसे। तो आप अनअकैडमी की वेबसाइट पर आओगे, यहां पर आप स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करोगे। स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। यहां पर आप ca पर क्लिक कर दीजिएगा। ca पर क्लिक करने के बाद आप यहां ca foundation पर क्लिक करेंगे। ca foundation पर क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। यहां पर आप गेट Subscription पर क्लिक कर देंगे। गेट Subscription पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। यहां पर आपके पास तीन ऑप्शंस आएंगे, आइकॉनिक, प्लस और लाइट। तो प्लस में आपको इंडिया के best educators, interactive live classes, unlimited practice और स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिल जाते हैं। और आइकॉनिक में जो भी प्लस के बेनिफिट्स हैं उनके साथ साथ उनके एडिशनल में आपको personal coach, question and answers की प्रैक्टिस, स्टडी प्लानर और एक्सपर्ट गाइडलाइंस भी मिल जाती है। अगर आप अफोर्ड कर सकते हो डेफिनेटली आप आइकॉनिक में जाओ, अदरवाइज प्लस का भी अगर Subscription आपने ले लिया तो that is also fine. आप प्लस पर जब क्लिक करोगे आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे। आप यहां पर जब मेरा कोड एंटर करोगे सर NISH10, तो आपको अप्लाई करने के बाद मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। Now I would recommend you to go for a combo subscription. Combo subscription में क्या होता है, ca foundation और इंटरमीडिएट का कंबाइंड Subscription आपको मिल जाता है। तो सेम Subscription के अंदर आप ca foundation की भी क्लासेस देख सकते हो और आप ca इंटरमीडिएट की भी क्लासेस देख सकते हो, राइट। तो यहां पर आप प्रोसीड टू पे पर क्लिक करोगे। प्रोसीड टू पे पर क्लिक करने के बाद आपके पास यहां पर ca इंटरमीडिएट को ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो 2 साल की वैलिडिटी में ca foundation और इंटरमीडिएट दोनों का Subscription आपको सिर्फ 44,550 रुपीस में मिल जाएगा, राइट। सिमिलरली आप लोग आइकॉनिक के भी प्राइसेस को चेकआउट कर सकते हो। And that is it. Homework के क्वेश्चंस प्लीज कर लेना। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके होमवर्क के क्वेश्चंस के आंसर्स अगर आप लोग दोगे तो मुझे अच्छा लगेगा, आप लोगों की भी प्रैक्टिस होगी, आप लोगों को भी एक इंटरेक्शन करने का मौका मिलेगा, तो प्लीज उसको जरूर कर लीजिएगा। और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ये भी बताना आपको आज का session कैसा लगा। Thank you so much, take care, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।